जी तो बचपन से लेके आज तक हम papar karare खाते आए हैं। इसको किस तरह से बनाया जाता है, इस पे कितनी मेहनत होती है, कितनी क्वांटिटी में कितने papad बनते हैं, सारे राज आज आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। जब आप इसको फॉलो करेंगे तो ढेरों ढेर मुनाफा कमा सकेंगे। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और इसमें एक छन्नी रखेंगे इस तरह से। और अब हमने मैदा लेना है। मैदा मैं लूँगी एक पाव यानी ढाई कप। पहले मैं एक कप इसमें डाल के छान लूँगी। अब जाएगा इसमें दूसरा कप और साथ ही आधा कप और डाल देंगे। छानना इसको बहुत ज़रूरी है क्योंकि बरसात के मौसम में इसमें छोटे-छोटे से कीड़े पैदा हो जाते हैं और वैसे भी छानने से मैदा हल्का हो जाता है। मैदा छान लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और एक चौथाई टीस्पून नमक। नमक का आपने ख़ास ख्याल रखना है, बिल्कुल भी ज़्यादा ऐड नहीं करना। अगर आपने इसमें नमक ज़्यादा ऐड कर दिया तो आपके जो papad हैं उनका टेस्ट चेंज हो जाएगा, वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूँ कि papad बनाने के लिए दो ख़ास इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है। वो ख़ास चीज़ें कहाँ से मिलती हैं, इसमें कितनी डालनी है, सब मैं आपको साथ-साथ इस वीडियो में गाइड करती रहूँगी। अब नेक्स्ट हमें चाहिए कुछ ख़ास चीज़ें जो कि इस recipe की शान है। इस recipe के लिए वो बहुत ज़रूरी हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ सफ़ेद सज्जी। ये देखें, मैं आपको, अ, दिखाती हूँ कि ये जो सफ़ेद सज्जी है इसमें आपको वाइट वाइट पार्ट नज़र आ रहा होगा ना, इसलिए इसको सफ़ेद सज्जी कहा जाता है। ये आपको पंसारी की शॉप से बहुत आसानी के साथ मिल जाएगी। और दूसरी चीज़ जो इसमें जाएगी वो है फिटकरी। तो फिटकरी भी आपको आसानी के साथ मिल जाएगी। ये दोनों चीज़ें ही आपको पंसारी से बहुत आसानी से मिल जाएंगी। ये जो सफ़ेद सज्जी है ना, इसको मैंने पचास रुपये का मंगवाया है और फिटकरी मैंने मंगवाई है बीस रुपये की। तो सज्जी इसके अंदर जाएगी साढ़े सात ग्राम। ये मैंने इसमें से थोड़ा सा पीस उतार लिया है। ये जो पीस है ये है साढ़े सात ग्राम का। हमें एक पाव में साढ़े सात ग्राम ही डालना है। और ये जो फिटकरी है इसमें से भी हमने ये सारी ऐड नहीं करनी, सिर्फ दो ग्राम हमने इसमें से इसमें ऐड करना है। तो दो ग्राम का पीस मैंने उतार लिया है उसी हिसाब से। ये तो हो गया ना एक पाव का हिसाब, यानी कि एक पाव में मैंने फिटकरी जो ऐड की है वो दो ग्राम और जो मैंने सफ़ेद सज्जी इसमें ऐड की है वो की है साढ़े सात ग्राम। अब मैं आपको एक किलो का हिसाब बताती हूँ कि अगर आप एक किलो papad तैयार कर रहे हैं ना, तो उसमें जो सज्जी जाएगी वो जाएगी तीस ग्राम और जो फिटकरी उसमें जाएगी पाँच ग्राम जाएगी। तो इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है क्योंकि अगर आपने इन चीज़ों को कम या ज़्यादा कर दिया तो आपकी recipe ख़राब हो सकती है। और इसको हम करते हैं साइड पे। एक लेंगे हम कुंडी डंडा, इसमें मैं फिटकरी को पहले रखूँगी और अच्छी तरह से हमने इसको पीस लेना है। इतना पीसना है कि इसका हमने फ़ाइन पाउडर बना लेना है। और ये देखें बहुत अच्छा इसका पाउडर तैयार हो चुका है। अब इसी के अंदर हमने सज्जी को डालना है और इसे भी हमने इसी तरह से पीस के इसका पाउडर तैयार कर लेना है।
इसका पाउडर बहुत फाइन होना चाहिए क्योंकि जितना अच्छा आप इसका पाउडर तैयार करेंगे ना, आपकी recipe उतनी ही अच्छी होगी। तो ये देखिए मैंने पाउडर तैयार कर लिया है। अब इसे हम पानी के अंदर डालेंगे। तो मैं इसको 250 ml पानी के अंदर डाल रही हूँ। 250 ml के अंदर हमने इस पाउडर को डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छी तरह ये पानी के अंदर डिज़ोल्व होना चाहिए। तो देखिए पानी हमारा तैयार हो गया है। ये बहुत ही ख़ास पानी है। इस पानी से हमारे जो पापड़ होंगे, एक तो उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी, दूसरा इनका टेस्ट बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होगा और बहुत खस्ता और करारे ये तैयार होंगे। अब ये पानी जो है ना हमने मैदे के अंदर डाल देना है। तो पानी को मैं मैदे के अंदर डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। 250 ग्राम पानी मैं इसमें ऐड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने फटकरी और सज्जी डाली थी। अब बाकी का जो पानी है 500 ग्राम वो हम इसमें डालेंगे। तो पहले मैंने पानी थोड़ा सा डाल दिया, इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा कलर डालेंगे। अगर आपके पास कलर ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन कलर डालना बहुत ज़रूरी है। ये जो कलर है ऑरेंज है, जोगिया कलर है। आपके पास अगर ना हो तो आप इसमें जो पाउडर फॉर्म में कलर मिलता है ना उसको भी डाल सकते हैं। डाल लेने के बाद अब बाकी का पानी इस पर हम डालेंगे और अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स कर लेना है। हमने इसको इतना मिक्स करना है कि इसके अंदर कोई भी गुठली ना रहे, कोई भी इसके अंदर लम्स ना रहे। जितना अच्छा आप इसको मिक्स करेंगे ना, आपके पापड़ उतने ही ज़्यादा परफेक्ट तैयार होंगे। अगर आपके पास इस तरह का विस्कर ना हो तो आपने इसको हाथों से तैयार कर लेना है। हाथों से जब आप इसको मलेंगे ना तो बहुत ही परफेक्ट आपके पापड़ तैयार होंगे। ये देखें इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है ना तो आपने इलेक्ट्रिक बीटर से ही इसको बीट कर लेना है, तब भी आपके पापड़ बहुत अच्छे बनेंगे। तो इससे पहले कि पापड़ बनाए मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी चेक करवाती हूँ। आपने एक चम्मच लेना है और अपने मिक्सचर के अंदर आपने चम्मच को यूँ डिप करना है। जब आप डिप करेंगे तो चम्मच जब बाहर निकालेंगे ना तो आपको चम्मच के ऊपर ये थोड़ा सा मिक्सचर लगा हुआ नज़र आएगा। आपने इसके सेंटर में यूँ फिंगर को फेरना है और ये देखें ये आपस में नहीं चिपक रहा, तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो मिक्सचर है, हमारा जो बैटर है बहुत परफेक्ट तैयार हुआ है। तो अब इसे हम करते हैं साइड पे और हम बनाएंगे पापड़। एक देचकी लेंगे, देचकी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी को हम रखेंगे गैस पे और इसको हम उबलने के लिए छोड़ देंगे। अब हम लेंगे एक प्लेट। तो प्लेट मैंने इस तरह से स्टील की एक प्लेट ले ली है, इसको मैंने ग्रीस कर लिया है और इसमें मैंने बटर पेपर रखा है। बटर पेपर मैंने इसलिए रखा है क्योंकि इसमें से मेरा फेस नज़र आ रहा था, इसलिए मैंने बटर पेपर लगा दिया है। लेकिन जब हम इसमें बैटर डालेंगे ना तो हमने बटर पेपर को निकाल के अपना बैटर इसमें डालना है।
और देखें बटर पेपर को निकाल के मैंने पापड़ का जो बैटर था इसके अंदर डाल दिया है और डालने के बाद हमने अच्छी तरह से इसको यूँ फैला लेना है। तो ये देखिए इसको मैंने अच्छी तरह से फैला के सेट कर लिया है। अब इसे करते हैं हम साइड पे। पानी में बॉयल आ चुका है। पानी में जैसे ही बॉयल आ जाए आपने इस प्लेट को पानी के ऊपर रखना है। इस तरह से कवर करके हमने प्लेट को रखना है। एक मिनट में आपका पापड़ तैयार हो जाएगा। एक मिनट हो चुका है, पापड़ को हम चेक कर लेते हैं और ये देखें जी, ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। बहुत ही परफेक्ट हमारा पापड़ तैयार हो चुका है। अब इसे हम पहले ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद हम इसको प्लेट में से निकाल लेंगे। पापड़ हमारा ठंडा हो चुका है, अब हम निकालेंगे। तो इस तरह से मैंने इसे पकड़ा है और थोड़ा सा हम यूँ फिंगर से इसको उतारेंगे और उतारने के बाद हमने आहिस्ता आहिस्ता से इसको यूँ खींचते जाना है। और ये देखिए बहुत आसानी के साथ हमारा पापड़ जो है वो निकलता आएगा, लेकिन साइडों को आपने आहिस्ता आहिस्ता से रिमूव करते रहना है। और ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा पापड़ जो है कितना परफेक्ट तैयार हो चुका है और कितना बारीक हमारा पापड़ तैयार हुआ है। इसी तरह से अपने सारे पापड़ हम तैयार कर लेंगे। जी तो देखिए हमारे सारे पापड़ तैयार हो चुके हैं। बहुत ही शानदार, बहुत ही परफेक्ट ये तैयार हुए हैं। और तकरीबन एक पाव में आपके तेरह से चौदह पापड़ तैयार हो जाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी क्वांटिटी है। एक पाव में तेरह से चौदह पापड़ तैयार हो जाना, अगर आप दर्जन का भी हिसाब लगाएं ना तो यकीन करें आपको इसमें इंशाल्लाह बहुत प्रॉफिट होने वाला है। तो अब इसको हम दो घंटे के लिए धूप में रखेंगे। अगर धूप ना हो तो आपने तब क्या करना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने इसको ओवरनाइट के लिए पंखे के नीचे रख देना है, तो एक रात में ही आपके पापड़ जो हैं वो सूख जाएंगे, बहुत अच्छे ये तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए जी हमारे पापड़ ड्राई हो चुके हैं। मैं आपको चेक करवाती हूँ। ये देखिए ड्राई होके इसकी साइडें थोड़ी सी मुड़ गई हैं, क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम पड़ गया था, मैं मार्केट चली गई थी तो मैं इसको उल्टा सीधा करना भूल गई। लेकिन आपने जब इसको धूप में डालना है ना तो आपने वक्फे वक्फे से इसको उल्टा सीधा करता रहना है ताकि इसकी साइडें ना मुड़ें और ये बिल्कुल स्ट्रेट रहें, बिल्कुल अच्छे ये बने। जी तो अब अपने पापड़ों को हमने करना है फ्राई। तो एक कढ़ाई को मैं लूँगी, कढ़ाई को हम रखेंगे गैस के ऊपर। इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल डाल देना है। ऑयल बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा ऑयल इसमें हम नहीं डालेंगे। और ऑयल को हमने फुल गरम करना है। आपका ऑयल जितना गर्म होगा पापड़ उतने ही ज़्यादा परफेक्ट तैयार होंगे। तो ये देखिए हमारा ऑयल जो है बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब एक पापड़ लेंगे और इसमें हमने पापड़ को डाल देना है। डालने के बाद हमने यूँ इसको हिलाना है। तो चम्मच आपके दो ही होने चाहिए, एक चम्मच से आपने इसको पकड़ना है, दूसरे से आपने इसकी साइडों को खोलना है। और ये देखें आपने यूँ इसको प्रेस करते जाना है और इसकी साइडें खुलती जाएगी। लेकिन आपकी कढ़ाई जितनी बड़ी होगी ना, आपके पापड़ उतने ही ज़्यादा परफेक्ट तैयार होंगे। तो आपने कोशिश ये करनी है कि अगर आप कमर्शियल लेवल पे इसको तैयार कर रहे हैं ना, तो आपने कढ़ाई बड़े ही लेनी है, छोटी कढ़ाई नहीं लेनी। जितनी बड़ी कढ़ाई होगी पापड़ उतना ही बड़ा बनेगा। और ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा पापड़ फ्राई हो चुका है, कितना परफेक्ट तैयार हुआ है। एक और मैं आपको तैयार करके चेक करवाती हूँ। और ये देखिए पापड़ लेंगे हम, डालेंगे इसके अंदर और इस तरह से हमने चम्मच से अपने पापड़ को खोलते जाना है। इस तरह से ये देखें जी, ऐसे हम इसको घुमाएंगे और साइडों से इसको खोलते जाएंगे। और देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा बहुत ही परफेक्ट पापड़ तैयार हो चुका है। इसी तरह से अपने सारे पापड़ हम तैयार कर लेंगे। माशाल्लाह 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 हमारे बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही शानदार पापड़ तैयार हो चुके हैं। कितने शानदार और कितने टेस्टी हमारे पापड़ तैयार हुए हैं। ये बहुत ही अच्छे बने हैं। आप अपने घर वालों को दें और अगर आप काम शुरू करना चाहते हैं तो आप इसका काम भी शुरू कर सकते हैं।
तो सबसे लास्ट में अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो आपने इसको लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।